मेरे 7DAYSorganic चैनल में और मैं बहुत दिनों के बाद ऑनलाइन हूँ, आई हूँ। एक्चुअली मेरे प्रेगनेंसी में मैं बेबी को फीड करा रही थी, तो मैं उसी रीज़न के वजह से मैं नहीं आ पाई हूँ बहुत दिनों से। और एक्चुअली अब इस बार भी मैंने आपके लिए बहुत अच्छा प्रोडक्ट का रिव्यू करने आई हूँ। लोशन क्रीम है ये, वही ब्रेस्ट ब्रेस्ट क्रीम ही है जो टाइटन शेप अप करने में मदद करता है। जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी पहले भी बता चुकी हूँ कि रिव्यू कर चुकी हूँ ब्लास्ट 36 टॉप ऑफ 36 की। और अभी इन्होंने एक न्यू प्रोडक्ट लॉन्च किया है ये ब्लोशन क्रीम का। तो इसको मैंने हो गया है 3 से 4 महीने इसको मैंने परचेज किया हुआ है और लगभग मैंने बहुत दिनों से यूज़ किया हुआ है। जैसे कि मेरा ब्रेस्ट बहुत लूज़ हो गया था फीड के वजह से, तो मेरा शेप भी बन गया और अच्छे साइज़ में भी आ गया है, तो मुझे वो, वो लूज़ फील नहीं होता है। तो ये मैं आपको रिकमेंड करूँगी, आप ये वाला प्रोडक्ट भी ख़रीद के ट्राई कर सकते हैं अगर आपका ब्रेस्ट लूज़ है, आपका ब्रेस्ट का साइज़ सही नहीं है। और इसमें अगर आपके ब्रेस्ट में कोई डार्क पैचेस भी है ब्लैक के, वो भी रिमूव हो जाते जो मुझे आ गए थे फीड के टाइम। और इसका अगर आप देख लेंगे कि क्या क्या इंग्रेडिएंट यूज़ किया रखा है इन्होंने, तो aloe vera, ginger oil, vitamin, vitamin E, jojoba, ऐसे बहुत सारे अच्छे अच्छे इंग्रेडिएंट इन्होंने यूज़ कर रखा है। और ये ऑलरेडी सोल्ड आउट हो चुका है, बहुत सारे लोग इसको ऑलरेडी ख़रीद चुके हैं। तो ये बहुत लिमिटेड प्रोडक्ट रहता है। बीच में मुझे मैं फिर से ऑर्डर करना चाहती तो स्टॉक आउट हो गया था। फिलहाल अभी भी ये स्टॉक में है, तो मैंने तो एट ए टाइम 3 ऑर्डर कर लिया है क्योंकि मुझे यूज़ करना है। और, और अगर इसके नीचे हम लोग जाएँ तो इसको कैसे यूज़ करना है, तो आप इसको थोड़ा सा क्रीम लेना है आपको, आपकी ब्रेस्ट के अपवर्ड और डाउन आउटवर्ड डायरेक्शन में इसको मसाज करना है। और जब मसाज अच्छे से हो जाए इसको छोड़ देना है रात भर। ऐसे आप रात भर इसको 3 से 4 महीने मिनिमम यूज़ कीजिए। और जिन, जिनका ज़्यादा लूज़ है वो मिनिमम 6 महीने यूज़ कीजिए, उनका बहुत अच्छा शेप में आ जाएगा और ब्रेस्ट लूज़ भी और लूज़ नहीं रहेगा। इसका लिंक खरीदने के लिए मैं डिस्क्रिप्शन पे नीचे दे दूँगी। अगर इसके रिगार्डिंग कोई भी आपका कोई भी है क्वेश्चन वगैरह, कोई भी डाउट है, आप मुझे मैसेज करके बता सकते हैं। और thank you, thank you for viewing this.